नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों स्वागत है आपका Wealth Creation TIPS के इस फाइनेंशियल एजुकेशन प्लेटफॉर्म पे। तो दोस्तों आप लर्निंग की जर्नी को आगे बढ़ाते हैं। फ्यूचर ऑप्शन की सीरीज हमारी चल रही है। हमने लास्ट वीडियो में CALL OPTION के बारे में डिस्कस किया था कि बेसिक्स ऑफ CALL OPTION क्या है या ऑप्शन का मीनिंग भी क्या है। आज की वीडियो में हम CALL OPTION के उस पार्ट को कंप्लीट करेंगे, buying side of the call. Second हम writing selling side of call पर भी बात करेंगे कि हालाँकि थोड़ा सा लास्ट वीडियो में बात हो चुकी है, आज थोड़ा सा उसको इलेबोरेट और करेंगे कि कॉल राइटिंग आप बहुत एक्साइटिंग सुनते हो कि कॉल राइटिंग में प्रॉफिट होता ही होता है, कॉल बायर हमेशा लूज करता है, ये भी आप सुनते होगे कि ऑप्शंस के बाइंग में कमाने के चांस कम होते हैं। बट मेरे ख्याल से तो आप ऑप्शन कर लो, फ्यूचर कर लो, ट्रेडिंग कर लो, किसी भी चीज़ की, अगर आप ट्रेडर बन रहे हो तो सबसे पहले गेम है मेंटल डिसिप्लिन का, क्लैरिटी ऑफ माइंडसेट का, एक सेटअप स्ट्रेटजी डिफाइंड होनी चाहिए, रूल बेस्ड ट्रेडिंग होनी चाहिए। अब आप उस बेस पर कॉल बाइंग करो या कॉल सेलिंग करो, डजेंट मैटर। हमारा काम है ट्रेडर का कि ट्रेड करना, बट ट्रेड करने के लिए हमारे पास एक सेटअप होना चाहिए। जब मैं सेटअप की बात करता हूं कि कोई इंडिकेटर, कोई टेक्निकल एनालिसिस, कोई प्राइस एक्शन का टूल हमारे पास जरूर होना चाहिए कि हम किसी भी स्टॉक या इंडेक्स की ऑप्शंस को बाय कर रहे हैं या सेल कर रहे हैं तो वो बाय सेल का सिग्नल हमारे दिमाग से नहीं आना चाहिए। मेरी तो ये पिछले 34 साल का ये एक रिसर्च समझ लो, एक तरह की इनडायरेक्टली पीएचडी समझ लो, इंट्यूशन बेस्ड, माइंड बेस्ड काम जो हो रहा है वो सक्सेस के चांस नेग्लिजिबल है। अगर आपको ट्रेडर बनना है, ऑप्शन ट्रेडिंग करनी है या स्टॉक फ्यूचर करने हैं, इंडेक्स फ्यूचर करने हैं, डेरिवेटिव या कुछ भी आप जो ट्रेडर बन रहे हो, चाहे आप इंट्राडे कर रहे हो, चाहे पोजिशनल कर रहे हो, चाहे स्कैल्पिंग कर रहे हो, किसी भी चीज के लिए सबसे पहले एक स्ट्रेटजी बहुत जरूरी है। स्ट्रेटजी की मैं जब बात कर रहा हूं तो कोई इंडिकेटर जो आपको बताए when to buy, when to sell, वो बैक टेस्टेड होना चाहिए। आपका माइंडसेट उस सिस्टम को अडेप्ट करने लायक होना चाहिए। इस पे एक अलग से मैं वीडियो लेकर आ रहा हूं फॉर ट्रेडर्स, बहुत जल्दी उस पर बात करेंगे कि ट्रेडर्स लूज क्यों करते हैं। तो CALL OPTION आप बाय करो चाहे लूज, अम, सेल करो, डजेंट मैटर। इन्वेस्टमेंट अमाउंट का फर्क है, प्रॉफिट लॉस के अमाउंट का फर्क है, क्वांटम ऑफ प्रॉफिट लॉस का फर्क है, सक्सेस फेलियर का फर्क नहीं है कि आप कहो जी ऑप्शन सेलर ही हमेशा कमाता है या ऑप्शन बायर हमेशा लूज करता है। I don't agree.
Because there must be some strategy. अगर स्ट्रेटजी है तो कोई लॉस नहीं होगा, हर ट्रेड में प्रॉफिट नहीं होगा, हर में लॉस नहीं होगा, नेट में प्रॉफिट जरूर होगा, बट वो स्ट्रेटजी क्या है वो आपको अपने माइंडसेट, आपकी साइकोलॉजी के हिसाब से जाननी चाहिए। तो जल्दी आएँगे उन वीडियोस पर, अभी थोड़ा सा क्लैरिटी लाते हैं कि अब CALL OPTION के आगे बढ़ते हैं कि क्या है। देखो, हमने अभी तक CALL OPTION में ये समझा, सबसे पहला वर्ड का मतलब ही हम अब समझ गए होंगे। ऑप्शन का वर्ड का मतलब है चॉइस। चॉइस किसके पास है? बायर के पास चॉइस होती है, वो कॉन्ट्रैक्ट को फुलफिल करे या ना करे, दिस इज चॉइस। तो ऑप्शन का बायर अगर CALL OPTION बाय कर रहा है तो वो उसको फाइनल सेटलमेंट पर कंप्लीट करे अपने ऑब्लिगेशन को या ना करे, वो उसकी मर्जी चलेगी। CALL OPTION का मतलब है राइट टू बाय, इतना भी हम समझे थे। राइट टू बाय का मतलब है बाय करने के लिए वो सेलर को बुलाएगा कि मुझे वो गुड्स चाहिए या नहीं चाहिए, वो राइट है उसका, सेलर उसको फोर्स नहीं कर सकता। मैं आपको दोबारा से एक बार रिपीट कर देता हूँ लास्ट लास्ट वीडियो की बात। मान लो आपने रिलायंस के शेयर्स जिसका करंट market प्राइस 2700 चल रहा है, आपने अगर बाय किए हैं तो बाय करे करोगे तो आपको या तो वो डिलीवरी बेस्ड होगा, या आपने फ्यूचर लिया होगा, या आपने CALL OPTION ली होगी। इन दोनों में जब आप काम करोगे तो 100% आपको सेटलमेंट करनी पड़ेगी। वो सेटलमेंट कैश हो सकती है या डिलीवरी हो सकती है। कैश सेटलमेंट का मतलब है डिफरेंस के साथ कि अगर 2700 में आया, 2000 में सेल कर दिया तो 100 रुपए प्रॉफिट ले लो, दिस इज कैश सेटलमेंट। अगर डिलीवरी लेनी है तो पूरे पैसे दो आप। अब CALL OPTION में बात आ जाती है कि आप 100% सेटलमेंट नहीं करते, इसमें आपके पास मर्जी है आप उसको फुलफिल करो या ना करो। और आप 100% फुलफिल तभी करोगे जब आपके फेवर में कॉन्ट्रैक्ट होगा, मतलब प्राइस आपके फेवर में होगा। अब <clears throat> बायर के लिए प्राइस अप है तो उसके लिए फेवर में है, डाउन है तो उसके लिए फेवर में नहीं है। तो इस केस में CALL OPTION को वो एक्सरसाइज नहीं करेगा। फटाफट अब एक इंडेक्स का एग्जांपल लेते हैं, उससे आपको और थोड़ी क्लैरिटी आ जाएगी, फिर राइटिंग पर आते हैं जल्दी से। सपोज nifty, आपको लग रहा है कि nifty अप होने वाला है, करंट market प्राइस चल रहा है फॉर एग्जांपल 21,000, आपको लग रहा है nifty अप हो जाएगा। आप जनवरी में सोच रहे हो और फरवरी या मार्च में, अप हो जाएगा। अब ये आपके पास चॉइस क्या है? nifty के शेयर्स तो आपको मिल नहीं सकते, डीमैट अकाउंट में nifty नहीं मिलता, nifty का सिर्फ फ्यूचर आप कर सकते हो या CALL OPTION ले सकते हो। अब अगर आप nifty का फ्यूचर ले लेते हो, सपोज आपने nifty फ्यूचर ले लिए, nifty 50 का फ्यूचर बाय किया, तो 21,000 में मल्टीप्लाइड बाय 50 कर दो तो टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड वैल्यू का आपने कॉन्ट्रैक्ट ले लिया। अब ये 21,000 से अगर डाउन हो गया, मान लो 20,000 आ गया, तो ये वैल्यू आपकी टेन लाख फिफ्टी थाउजेंड आ जाएगी, तो माइनस फिफ्टी थाउजेंड का पूरा आपका लॉस होगा अगर आप रॉन्ग प्रूव हुए तो। फ्यूचर में ये रिस्क रहता है, प्लस आपको मार्जिन भी ज्यादा पे करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल आपने वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड पे किए, ये तो वैल्यू थी, आपने पेड मार्जिन। बट अगर आप कॉल लेने जा रहे हो, ये तो आपके पास आपने फ्यूचर लिया, अगर आप CALL OPTION लेते हो तो आप अपने रिस्क को कवर कर रहे हो। इतना आप लास्ट वीडियो से भी समझ चुके होगे और इससे और ज्यादा स्ट्रांग हो जाओगे आप। CALL OPTION में क्या होगा, सपोज 21,000 है, इसको हम अब एक स्ट्राइक प्राइस वर्ड बोल रहे हैं, आगे अभी समझाऊँगा स्ट्राइक प्राइस को। स्ट्राइक प्राइस 21,000 है अभी, तो इस पे आप प्रीमियम पे कर दो। आप कह रहे हो कि मुझसे रुपी 100 ले लो, फॉर एग्जाम्पल 50 nifty मुझे दे दो, 5,000 मुझसे अभी ले लो, ये आप बायर हो और आपने कहा कि मैं 100 प्रीमियम पे कर देता हूं, स्ट्राइक प्राइस मेरा 21,000 है, तो बेस प्राइस हमारा क्या है 21,000। अब अगर प्राइस इससे अप हो गया तो we are right, we are happy, हमने बाय ही इसलिए किया था। बट अगर डाउन हो गया तो we will be in loss अगर 20,000 आ गया तो। बट इस केस में आप उस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करने के लिए ऑब्लाइज्ड ही नहीं हो, you are not liable to complete the contract because you have bought call option. Call option में बायर कहता है मैं ये ऑप्शन ले रहा हूं, पांच हजार रुपए आपको प्रीमियम दे रहा हूं, अब मेरी मर्जी है मैं इस कॉन्ट्रैक्ट को कंप्लीट करने आऊँ या नहीं आऊँ, सेलर आपके पास नहीं आ सकता। तो आपका यहाँ पर जो 50,000 का लॉस होना था वो नहीं होगा, ओनली प्रीमियम आपका लॉस होगा। ऑब्वियसली जब लॉस है तो आप कॉन्ट्रैक्ट को कंप्लीट करने नहीं जाओगे। और अगर 21,000 वाला अप हो गया 22,000 तो यू आर हैप्पी, आपके पास 1,000 पॉइंट्स का गेन आया, 50 nifty थे, 50,000 आ गया, बट यहाँ पर 5,000 आपने ऑलरेडी दे रखे थे, वो आपको नहीं मिलेंगे, तो आपका नेट प्रॉफिट आएगा 45,000।
ये बात हुई हमारी दोनों तरफ की। अब हम बात करते हैं स्ट्राइक प्राइस क्या होती है। देखो, अगर करंट market प्राइस 21,000 चल रहा है तो nifty में एनएसई स्ट्राइक प्राइस एक वर्ड बोलता है, this is strike price, current market price है। अब इसके ऊपर वो 21,050, 21,100, 21,150, 21,200, हर 50 के गैप पर एक स्ट्राइक प्राइस बना देता है। उसका अभी हम मतलब समझते हैं। अब ये हो जाएगा 2950, 2900, 2850, 2800, इस तरह से ये स्ट्राइक प्राइस बना देगा। अब आप जब प्रीमियम पे करोगे, यहां पर अब CALL OPTION की बात हम कर रहे हैं, तो CALL OPTION में आप प्रीमियम पे करोगे तो यहां पर प्राइस होगा प्रीमियम का। फॉर एग्जाम्पल 21,000 जो है करंट प्राइस चल रहा है, इसको एट द मनी बोलते हैं। एट द मनी मतलब जो अभी nifty चल रहा है उसके पास ही है। अब at the money premium for example hundred rupees है, सपोज ये हंड्रेड रुपीज है, तो अभी 21,000 चल रहा है, आप उम्मीद कर रहे हो ऊपर आएगा, एक एक्सपेक्टेंसी है, आएगा या नहीं आएगा कोई भी नहीं जानता। तो ऐसे केस में जब प्राइस ऊपर होता है तो प्रीमियम जितनी दूर की आप स्ट्राइक प्राइस लोगे प्रीमियम कम होता जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहां पर ये 80 है, ये 60 है, ये 50 है, ये 45 है, आप जितने दूर जाओगे वो प्रीमियम कम हो जाएगा। और जब ये हो गई out of money, OTM, out of the money call, मतलब out of the money word का मतलब है कि अभी जो प्राइस चल रहा है उससे दूर। अब फॉर एग्जाम्पल आपने कहा कि मैं 21,000 स्ट्राइक प्राइस की CALL OPTION ले रहा हूं, आपने 50 nifty लिए मल्टीप्लाइड बाय 100, तो यहां पर आपको 5,000 रुपीस देने हैं। अगर आपने ये 60 वाली ले ली तो यहां पर आपको 50 मल्टीप्लाइड बाय 60 3000 देने हैं। आपने 80 वाली ले ली तो यहां पर आपको 4000 रुपीस देने हैं, यहां पर 2500 देने हैं, यहां पर 2250 देने हैं। तो जितनी दूर होगा प्रीमियम कम होता जाएगा, बट इसमें जब तक वो रेट नहीं आएगा आपका प्रॉफिट शुरू नहीं होगा। मान लो nifty 21,000 से 21,150 तक ही गया नेक्स्ट मंथ या वीकली आपने ऑप्शन ली, तो आपको वो आपका प्रॉफिट यहां से शुरू होगा।
आपने अगर ट्वेंटी वन टू हंड्रेड की ली हुई है तो nifty अगर इससे ऊपर जाएगा तो आपके पास प्रॉफिट आएगा, इससे नीचे रह गया तो आपका ये लॉस होगा ही होगा। तो ये सीरीज होती है, तो हम जितनी दूर की लेंगे तो प्रोबेबिलिटी कम हो जाएगी, जितनी प्रोबेबिलिटी कम होगी प्रीमियम कम होगा, जितनी उम्मीद होगी प्रीमियम ज्यादा होगा। अब एट द मनी 21,000 चल रहा है और जब इससे नीचे जाएँगे अब तो इनको बोलते हैं इन द मनी। ये सारी क्या है? इन द मनी। ये एट द मनी और ये हो गई आउट ऑफ मनी। अब 950 की अगर हम ऑप्शन ले लें तो इसमें 50 रुपीज तो ऑलरेडी करंट प्राइस उससे ऊपर चल रहा है, तो ये इन द मनी कॉल में प्रीमियम ज्यादा हो जाएगा। अब यहां पर 100 था तो मे बी ये 160 होगा, यहां पर 100 का फर्क है। ये 900 की अगर हम लेंगे तो हो सकता है ये 205 हो, ये 850 की अगर हम लेंगे तो ये होगा 150 का, तो सीधा सीधा वैसे ही फर्क है, हम्म, ये हो जाएगा 255 हो गया, तो उतना प्रीमियम बढ़ता चला जाएगा। तो ये हम अगर दूर की आउट ऑफ मनी कॉल्स ले लेते हैं तो उतनी देर बाद हमारा प्रॉफिट आएगा। हम इसका एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज करंट market प्राइस 21,000 चल रहा है, आपने बाय कर ली 21,200 की 50 कॉल एट द रेट 40, तो 2,000 आपने पे कर दिया और 21,000 की प्रीमियम चल रहा था अभी रुपी 100, आपने दूर की ली इसलिए प्रीमियम कम है। अब आप यहां देखना ये 21,000 है, 21,200 पर 40 रुपी आपने प्रीमियम दे रखा है, जब इससे प्लस 40 आएगा तो आपका प्रॉफिट स्टार्ट होगा। मींस अगर इसके बीच में एक्सपायरी हो गई, सपोज 21,150 की एक्सपायरी हो गई, तो आपने तो कहा था टू, ट्वेंटी वन टू हंड्रेड आएगा, वो प्राइस नहीं आया, तो आपका यहां पर माइनस फोर्टी का लॉस होगा ही होगा प्रीमियम का, जितनी आपने क्वांटिटी ले रखी है। इवन अगर यहां पर 21,200 भी आ गया तो भी माइनस फोर्टी का आपका लॉस होगा। फॉर एग्जाम्पल 21,300 आ गया तो यहां पर आप प्लस हंड्रेड हो, माइनस फोर्टी प्रीमियम है आपका, 60 का प्रॉफिट होगा आपका। प्रीमियम हमेशा वापस नहीं मिलता। इसका एग्जाम्पल सेट कर लो, जैसे मैंने बताया था लॉटरी, लॉटरी में भी यही होता है कि जितने की हमने लॉटरी खरीदी थी हमारा प्राइस मिलेगा हमें, तो वो जो कॉस्ट ऑफ परचेजिंग लॉटरी थी वो हमें रिटर्न नहीं होती, तो नेट इफेक्ट हमारी जेब में prize money less lottery परचेज प्राइस, उसके बाद हमारे पास प्रॉफिट आता है। तो सेम ऑप्शंस में यहाँ पर होगा। तो ये सीरीज चलती है, जितनी हम नीचे जाएँगे प्रीमियम कम होता जाएगा, जितना हम दूर जाएँगे प्रीमियम कम होता जाएगा। दूर जाने का मतलब है प्रोबेबिलिटी आने की उम्मीद कम है, क्योंकि अभी क्या चल रहा है 21,000, नीचे तो ऑलरेडी वो रेट होके आ चुका है, तो इसलिए प्रीमियम ज्यादा होता है इन द मनी में। बाकी ये एडवांस लेवल की चीजें हैं, मैं यहाँ बिल्कुल बेसिक समझा रहा हूं आपको। जब हम एडवांस पार्ट पर आएंगे तो इन पर कई आवर्स लगने वाले हैं आपको समझाने में हमें, ये मिनटों का खेल नहीं है। और CALL OPTION PUT OPTION लोग कई बार एडवाइजरी कॉल्स आती हैं, किसी ने टिप्स दे दी, ब्रोकर के एम्प्लॉय ने काम करा दिया, भैया बिल्कुल भी मत करो, पहले इनके बेसिक मतलब को समझो। Most difficult part of trading है CALL OPTION और मोस्ट इजी टू सी है। अगर आप देखोगे तो very easy, very lucrative, less investment, less risk, बड़ा इजीली लगता है। But most of the time losses जिनके होते हैं, सबसे ज्यादा लॉसेस ऑप्शंस में ही होते हैं, फ्यूचर ऑप्शंस में। तो आप बिगिनर हो तो please spend some month, years to understand this concept. जल्दबाजी बिल्कुल मत करना। एडवांस लेवल तक जब आप आओगे तो आपको समझ आएगा कि ये बेसिक मतलब हैं क्या इनके। एक तरह से आप ये मान लो this is pure speculation, you are speculating the price will come up, will go up. आप किसी कंपनी के बिजनेस, किसी कंपनी के प्रोफाइल, किसी कंपनी के स्टॉक में पैसा नहीं लगा रहे यहाँ पर, ना आपको डिविडेंड मिलेगा ना बोनस मिलेगा। यहाँ प्योरली गैम्बलिंग है। गैम्बलिंग कैसे है? अब एक बायर है CALL OPTION का और एक सेलर है, हर ट्रेड में दो लोग होने चाहिए। अब सपोज nifty का 21,000 करंट market प्राइस चल रहा है, 21,000। अब आप देखना कि ये एक्सपेक्ट कर रहा है अप, ये एक्सपेक्ट कर रहा है डाउन। सेलर तभी तो बेचेगा कि उसको प्राइस अप नहीं लग रहा और आपको अप लग रहा है। तो एनएसई यहां पर एक तरह का प्लेटफॉर्म दे देता है, दोनों आ जाओ, दोनों बेट कर लो। आपने कहा चलो मैं यहां पर प्रीमियम देता हूं रुपी हंड्रेड, फिफ्टी nifty ले लेता हूं फाइव थाउजेंड। अब ये फाइव थाउजेंड आपने सेलर को दे दिए, आप कह रहे हो देख ऊपर जाएगा, वो कह रहा है नहीं जाएगा, वो इस पर भी रिस्क लेने को तैयार है, he is a smart person, इसको हम बोलेंगे राइटर, ऑप्शन राइटर। अब यहां पर मान लो 21,000 वाला ऑप्शन 21,200 हो गया, तो प्लस 200 आपके पास आएंगे, बस 50 आपने दे रखा है, तो नेट गेन आपका 150 होगा। 50 आपकी क्वांटिटी थी तो यहां पर 750 ये आपको पे करेगा। This is option writing. अब ऑप्शन राइटिंग का रिस्क क्या है जो हम कहते हैं, ये देखो। अब 21,000 पर आप यहां पर बायर हो, ये सेलर है, आप होल्डर हो, ये राइटर है। जो बायर होता है उसको होल्डर बोलते हैं। हम बात कर रहे हैं CALL OPTION की। तो CALL OPTION या पुट ऑप्शन जो भी बाय कर रहा है, buyer always called holder of the option, मेरी मर्जी चलेगी। राइटर है जो उसको कमिटमेंट दे रहा है। अब यहाँ देखना, आपने 100 प्रीमियम ऑन 50 nifty यहाँ पर दे दिया, 5000 रुपीज आपने इसको दे दिए। अब nifty अगर 21,000 का 21,000 रह गया, यहीं का यहीं 21,000 ही रह गया, तो आपके 5,000 का लॉस होगा और इसको 5,000 का प्रॉफिट होगा। ही मस्ट बी हैप्पी, और आपका यहाँ पर लॉस होगा। अब अगर nifty 20,000 आ जाता है तो आपका लॉस 5,000 ही है और इसका प्रॉफिट 5,000 ही है। बट अगर nifty 22,000 हो गया तो आपका प्रॉफिट 1,000 मल्टीप्लाइड बाय 50,000 आएगा, जो इसको आपको देना पड़ेगा, जिसमें से माइनस फाइव थाउजेंड हो जाएगा, आपकी पॉकेट में 45,000 का प्रॉफिट आएगा। तो ऑप्शन राइटर आप देखो कि उसका लॉस अनलिमिटेड है, प्रॉफिट लिमिटेड है। एक और एग्जांपल से इसको समझना, मान लो ये अगर फ्यूचर होता nifty का, तो 21,000 पर बायर और सेलर इक्वली राइट और इक्वली ऑब्लिगेशन थे। अगर 21,000 से 22,000 ये हो जाता तो आप प्लस 1,000 में हो और ये माइनस 1,000 में है, ये आपको दे देगा। और अगर ये 20,000 आ गया तो आप 1,000 माइनस में हो, जो आप इसको दोगे इसका प्लस 1,000, मतलब फ्यूचर में हमें पूरा प्रॉफिट और पूरा लॉस होता है। तो दोनों इसको जीरो सम गेम भी बोलते हैं कि एक पार्टी लेगी और एक पार्टी बेचेगी। बट ऑप्शन अगर इसने कर ली, ऑप्शन के केस में क्या है कि बायर अगर प्राइस नीचे गया तो वो देगा ही नहीं, वो क्या देगा, ओनली प्रीमियम, और ऊपर चला गया तो वो बिल्कुल पूरा प्रॉफिट लेगा। तो यहाँ पर इसका लॉस अनलिमिटेड है और इसका प्रॉफिट तो ओनली 5000 या जिसको हम प्रीमियम कह रहे हैं उतना ही होगा। और इसका लॉस क्या होगा, जो भी फिगर आएगी उसमें से 5000 उसके पास आए हुए हैं, वो उसका नेट लॉस होगा। तो ऑप्शन राइटर सिर्फ प्रीमियम तक का प्रॉफिट कमा पाता है, सेलर और राइटर एक ही बात है।
जैसे मैंने इंश्योरेंस कंपनी आपको बताई थी, इंश्योरेंस कंपनी का प्रॉफिट प्रीमियम आएगा, अगर हमारा व्हीकल चोरी हो गया तो पैसे उसको पूरे देने पड़ेंगे। वो प्रोबेबिलिटी के गेम पर खेलती है, पूरी कैलकुलेशन होती है। ऐसे ही ऑप्शन राइटर भी ये मान के चलता है कि बायर राइट प्रूव नहीं होगा, और जबकि उसका प्रॉफिट बहुत लिमिटेड है, लॉस अनलिमिटेड है। nifty जितना ऊपर चलता चला गया उसका लॉस होता जाएगा, नीचे आ गया तो उसको फाइव थाउजेंड ही आने हैं। बट क्या वो बेवकूफ़ है? ऑप्शन राइटर्स बहुत स्मार्ट लोग होते हैं, मोस्टली बड़े इन्वेस्टर, बड़े ट्रेडर्स, एच एन आईज, आर्बिट्राजर्स होते हैं, जो ऑप्शन बायर्स को, जो भोली जनता, लेमैन को, न्यू ट्रेडर को अट्रैक्ट करता है कि यार हंड्रेड रुपीज ही तो लगाने हैं, हम यहाँ पर लगाएंगे, फाइव थाउजेंड का ही तो लॉस होगा, कर लो। तो लॉटरी वाला भी तो यही करता है, हंड्रेड रुपए की लॉटरी है, आपको टेन थाउजेंड का इनाम दे रहा है, वन लाख का इनाम दे रहा है, क्या वो बेवकूफ़ है? तो समझ लो ये ऑप्शन राइटर भी एक तरह का लॉटरी वाला है। मैच का बुकी, बहुत सारे लोग मैच पे बैटिंग लगा रहे हैं, वो बुकी ही कमाता है, आप जानते हो हमेशा। इंश्योरेंस कंपनी कमा रही है तभी इंश्योरेंस आपको दे रही है, लॉटरी वाला कमा रहा है तभी लॉटरी चला रहा है, ऐसे ही ऑप्शन राइटर कमा रहा है तभी चला रहा है। ऑप्शन राइटिंग में सबसे बड़ा इसको इन्वेस्ट करना पड़ता है। ये जो मार्जिन देगा, आप तो ओनली प्रीमियम दोगे और इसको पूरा मार्जिन देना पड़ता है। ये भी ऑप्शन राइटर तो ऑलवेज ये बड़े प्लेयर होंगे। मान लो ट्वेंटी वन थाउजेंड पर प्रीमियम है फिफ्टी, आप बायर हो, आपने फिफ्टी nifty, इसको मैं हंड्रेड कर देता हूं, हंड्रेड प्रीमियम के साथ आपने फाइव थाउजेंड रुपीज इस ऑप्शन सेलर को दे दिए, तो आपकी इन्वेस्टमेंट तो फाइव थाउजेंड है, बट यहां पर उसको एनएससी को पूरा मार्जिन देना पड़ता है। फ्यूचर वाला ये मार्जिन देगा जो फ्यूचर पे चल रहा है, of future. For example one lakh twenty five thousand margin चल रहा है, तो वन ये पे कर रहा है one lakh twenty five thousand किस कमाने के लिए? सिर्फ पांच हजार रुपए कमाने के लिए, क्योंकि इसका मैक्सिमम प्रॉफिट पांच हजार रुपए होने वाला है। जबकि बायर ये सोचता है ये तो बड़ा आसान है। अब आप समझ लो जो चीज आसान है दिखती है, आसान नहीं होती। ऑप्शन बाइंग में प्रॉफिट होता है, बट वेरी कैलकुलेटिव गेम होनी चाहिए, क्योंकि आप जिससे ऑप्शन का कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो वो बहुत बड़ी कोई इंस्टीट्यूशन है। वो इंस्टीट्यूशन बहुत दिमाग रखती है, बहुत कैलकुलेटिव होती है, पैसे वाले लोग हैं। दोबारा रिपीट कर रहा हूं, लॉटरी खिलाने वाला, मैच का bookie, insurance company, they are like option writer, option sellers.
और कमाते वही हैं। तो ऑप्शन सेलर भी कमाएगा, आप भी कमाओगे। अमाउंट ऑफ इन्वेस्टमेंट ज़्यादा चाहिए, स्किल्स ज़्यादा चाहिए, एनालिटिकल स्किल्स चाहिए ताकि आप फ्यूचर को फोरसी कर सको। ठीक है जी, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आपके प्यार, आपके लाइक, आपके सब्सक्रिप्शंस के लिए थैंक यू सो मच। जल्दी मिलते हैं। Okay, bye bye, take care.